South Africa क्रिके टीम की 5 most romantic जोडियों की बात करेंगे ऐसे क्रिकेटर्स की बात करेंगे जो की टीम में खेल रहे है और जो बहुत ही जादा romantic है भारत बनाम अफरीका की series चल रही है guys आज हम आपको 5 जोडियों के बारे में बताने जा रहे हैं सौथ अफरीका के कप्तान माक क्रम और उनकी वाइफ निकोल के बारे में अफरीकी कप्तान एडम आकरम की वाइफ निकोल डैनी लिनी है दोनों की जोडि काफ़ी romantic है इसकी गवाह है इनकी तस्वीरे देती है आप इनकी Instagram पर जाके देख सकते हैं पेशे की बात करें माकरम की वाइफ निकोल पेशे से एक entrepreneur है वो modeling भी करती है और वह शराप चतने का भी काम करती है तो वह इनका basically business profile का काम है guys साथ में बात करते हैं उनकी सबसे बड़े hitter जो है साथ अफरीका के सबसे बड़े hitter कौन है guys हें एक दूसरे के संग रुमांटिक तस्वीरे शेयर करते हैं शादी की बात करें इस कपल ने 2015 में शादी की थी मार्टिन्स पेशे से एक रेडियो ग्राफ है और मेमोग्राफ भी है यह उनका business profession है guys DC जोड़ी की बात करते है guys जो सबसे best जोड़ी है और जिनकी वाइफ बहुत ही जादा कुपसूरत है वो है केश्व माहराज की वाइफ लेरिशा स्पिन गेट बास केश्व माहराज की वाइफ लेरिशा है जो बला की कुपसूरत है वैसे दोनों की जोड़ी काफी romantic है guys लोव मैरिश की है दोनों ने और उनकी social media account romantic तस्वीरों से बढ़ा पड़ा है guys अब बात करते है guys इलर मिलर जी हाँ guys डेविड मिलर की बाइफ करते हैं गातक बल्लेबास डेविड मिलर की girlfriend है क्यामिला है इस दोनों की जोड़ी काफी romantic है किस करते हुए दोनों की तस्वीरे viral हो चुकी है आप उनके instagram पर जाके देख सकते है नेक्स्ट है सौथ अफरीका के सुपिन गेंद बास तबरेश शमसी और उनकी वाइफ का नाम है खदीजा तमरेश शमसी की वाइफ खदीजा शरीफ बहर खुबसूरत है और वह एक business woman है गाइज तो गाइज आप comment करके बताइए आपको सौथ अफरीकन क्रिकेटर्स में कौन सी सबसे ज़ादा romantic जोड़ी लगी और गाइज हमारे इस चैनल को like and subscribe कीजी वीडियो को like कीजी और ऐसी guys वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रही है और sports की दुनिया के हर एक छोटे बड़े अपडेट के लिए mking sports को like and subscribe कीजी थैंक्यू गाइज चैशीरा